Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। मॉडल स्कूल में नामांकन के लिए 20 अप्रैल तक करें आवेदन। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल Ranchi ने राज्य के सभी मॉडल विद्यालयों में वर्ष 2022 में नामांकन के लिए सूचना जारी कर दी है। बता दें कि राज्य में नवासी मॉडल विद्यालय संचालित है और इसमें कक्षा छठी में नामांकन के लिए आवेदन किया जा सकता है। जारी पत्र में आवेदन जमा करने की तिथि 31 मार्च से 20 अप्रैल तक की गई है। गैर आवासीय इस विद्यालय में नामांकन के लिए परीक्षा पूरी तरह से निःशुल्क ली जाएगी। जैक की वेबसाइट से फॉर्म को डाउनलोड किया जा सकता है। बता दें, जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय में जमा हुए आवेदनों को जांच कर जमा करने की अंतिम तिथि 22 अप्रैल है। वहीं जिला शिक्षा पदाधिकारी के कार्यालय से 10 से 13 मई तक प्रवेश पत्र प्राप्त किया जा सकता है। 14 मई को परीक्षा ली जाएगी। मॉडल विद्यालयों में छठी कक्षा में नामांकन के लिए परीक्षा के बाद मेधा सूची जारी होगी। मेधा सूची का निर्माण जिला स्तर पर ही होगा। इसी आधार पर बच्चों का नामांकन छठी कक्षा में होगा। तीन अप्रैल से मिलेगी गर्मी से राहत, छाए रहेंगे बादल। Jharkhand में पिछले कई दिनों से अधिकतम तापमान में हो रही वृद्धि और लू से लोगों को तीन अप्रैल से राहत मिलने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक एस सी मंडल ने कहा है कि दो अप्रैल तक Jharkhand के सभी हिस्सों, खासकर गढ़वा, पलामू, चतरा, कोडरमा, गिरिडीह आदि इलाकों में भीषण लू चलने की संभावना है। इसे लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट भी जारी किया है। वहीं फसलों में सिंचाई की व्यवस्था बहाल रखने की सलाह दी है। तीन को कई जगह बादल छाए रहेंगे। वैज्ञानिक श्री मंडल ने बताया कि तीन अप्रैल को Jharkhand के देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहेबगंज, पलामू आदि इलाके में आकाश में बादल छाए रहेंगे, जबकि कहीं-कहीं हल्की बारिश भी हो सकती है। गिर सकती है Hemant सरकार, भाभी सीता सोरेन की बीजेपी से डील पक्की। Jharkhand में सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा के आधा दर्जन विधायकों ने केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन और कार्यकारी अध्यक्ष सह मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर शिकायत की है कि पार्टी के विधायक सीता सोरेन सरकार को अस्थिर करने की साजिश में जुटी है। झारखंड मुक्ति मोर्चा का निष्कासित कोषाध्यक्ष रवि केजरीवाल और उनका करीबी अशोक अग्रवाल सरकार को अस्थिर करने की योजना का मास्टरमाइंड है। केजरीवाल और अग्रवाल मिलकर बारी बारी से जामा से झामुमो की विधायक सीता सोरेन के आवास पर पार्टी के विधायकों को फोन कर मिलने के लिए बुलाता है। केजरीवाल के साथ उसका करीबी अशोक अग्रवाल भी रहता है। दोनों झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायकों को पाला बदलकर भाजपा का साथ देने का दबाव बना रहे हैं। दोनों सरकार अस्थिर होने के बाद नई सरकार बनाने पर झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायकों को मंत्री का पद दिलाने का भी प्रलोभन दे रहे हैं।
पंद्रह साल से अधिक पुरानी गाड़ियों का रिन्यूअल महंगा। राज्य में पंद्रह साल से अधिक पुराना वाहन चलाना अब महंगा पड़ेगा। Renewal of registration fees, inspection fees और व्यावसायिक वाहनों के लिए फिटनेस चार्ज महंगा कर दिया गया है। बता दें, बढ़ी हुई दर एक अप्रैल 2022 शुक्रवार से लागू होगी। इसके अलावा tax, green tax, MVA tax और जीएसटी का चार्ज अलग है। हालांकि इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। मिली जानकारी के अनुसार पंद्रह साल से अधिक दोपहिया वाहनों के लिए रिन्यूअल ऑफ रजिस्ट्रेशन फीस तीन सौ रुपये की जगह एक हज़ार रुपये और इन्फेक्शन फीस दो सौ रुपये की जगह चार सौ रुपये लगेगी। जेईई मेंस परीक्षा रद्द। इस बार संयुक्त प्रवेश परीक्षा जेईई मेंस 2022 के लिए प्रक्रिया इकतीस मार्च को समाप्त हो गई है। बता दें, इस बीच छात्रों का एक वर्ग जेईई मेंस 2022 को रद्द कराने को लेकर ट्विटर पर बेहद सक्रिय हो गया है। छात्रों को चार के बदले इस बार दिए जा रहे सिर्फ दो मौके पर भी आपत्ति है। छात्र या तो चार मौके देने या फिर जेईई मेंस 2022 को रद्द करने की मांग कर रहे हैं। कोडरमा में छह लाख की दवा हो गई एक्सपायर। स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही से सदर अस्पताल कोडरमा में छह लाख रुपए मूल्य की आयरन फोलिक एसिड की दवा एक्सपायर हो गई है। सदर अस्पताल में लंबे समय से ये दवाई पड़ी थी। इसका वितरण स्कूलों एवं आंगनबाड़ी के माध्यम से 10 से 19 वर्ष के छात्र छात्रा एवं गर्भवती महिलाओं के बीच किया जाना था, लेकिन दवा सदर अस्पताल के स्टोर रूम में ही शोभा बनकर रह गई। बताया जा रहा है कि वित्तीय वर्ष उन्नीस बीस में दवा का आवंटन राज्य स्वास्थ्य निदेशालय से हुआ था, लेकिन विभाग स्तर से इसके समय पर वितरण को लेकर गंभीरता नहीं दिखाई गई। वहीं दवाओं के आवंटन भी लक्ष्य से काफ़ी ज़्यादा कर दिया गया है। Jharkhand में हीट वेव का कहर, गर्मी का असर जारी है। Jharkhand में सबसे अधिक डाल्टनगंज का तापमान रहा और बयालीस पॉइंट सात डिग्री तक पहुंच चुका है, जबकि सबसे कम गढ़वा का उन्नीस पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विभाग ने राज्य के पांच जिलों गढ़वा, पलामू, चतरा, कोडरमा और गिरिडीह में आज हीट वेव को लेकर येलो अलर्ट जारी किया। वहीं दूसरी ओर विभाग ने अगले दो तीन दिनों तक अधिकतम तापमान में कोई बड़े बदलाव से इनकार किया है, लेकिन राहत की बात यह है कि तीन अप्रैल से तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस गिरावट की संभावना जताई गई है। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में आज से नहीं शुरू होगा नया शैक्षणिक सत्र। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में शुक्रवार एक अप्रैल से नया शैक्षणिक सत्र शुरू नहीं होगा। राज्य सरकार ने वर्तमान शैक्षणिक सत्र को तीन माह बढ़ाने का निर्णय लिया है। कोरोना के कारण लंबे समय तक स्कूलों के बंद रहने के कारण यह निर्णय लिया गया। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा इसे लेकर शुक्रवार को विस्तृत दिशा निर्देश स्कूलों को जारी होगा। राज्य सरकार ने कक्षा एक से आठ तथा नौवीं एवं ग्यारहवीं के वर्तमान शैक्षणिक सत्र को 30 जून तक बढ़ाने का निर्णय लिया है। इससे इन कक्षाओं का नया सत्र अब 1 जुलाई से शुरू होगा। यह सिर्फ इस साल के लिए लागू होगा।
परिणामी वरीयता का विस्तार विधेयक 2022 को मंजूरी देने का आग्रह। राज्यपाल रमेश बैस से गुरुवार को पूर्व मंत्री Jharkhand सरकार उमाकांत रजक और रामचंद्र सहिस ने राजभवन में भेंट कर Jharkhand विधानसभा से पारित सरकारी पदों पर आरक्षण पर प्रोन्नति सरकारी सेवकों की परिणामी वरीयता का विस्तार विधेयक 2022 के अनुमोदन के लिए आग्रह किया। यह भी गया कि उनकी ओर से 29 मार्च को एससी एसटी को प्रोन्नति में आरक्षण बिल को संशोधन विषय पर मूलवश प्रेषित आवेदन पत्र को निरस्त करने का कष्ट करे। लातेहार मुठभेड़ में मौत की होगी सीआईडी जांच। लातेहार के सदर थाना क्षेत्र के हेसलबार गांव के निकट जंगल में बीते शनिवार को पुलिस और टीपीसी उग्रवादियों के बीच हुई मुठभेड़ की जांच सीआईडी करेगी। मुठभेड़ में टीपीसी के तीन उग्रवादियों की मौत हुई थी। बता दें, घटना के बाद इस संबंध में स्थानीय पुलिस ने टीपीसी के तीन मृत उग्रवादियों समेत अज्ञात उग्रवादियों के खिलाफ सदर थाना में एफआईआर दर्ज की थी। मारे गए उग्रवादियों की पहचान चतरा के कुंडा थाना क्षेत्र के पिजनी पोटम गांव निवासी सब जोनल कमांडर जितेंद्र यादव, मनका थाना क्षेत्र के डोकी गांव निवासी एरिया कमांडर चंचल सिंह और एक अन्य उग्रवादी के तौर पर की गई थी। भाजपा तैंतालीसवें स्थापना दिवस पर 6 अप्रैल से सेवा अभियान चलाएगी। भाजपा 6 अप्रैल को तैंतालीसवां स्थापना दिवस मनाएगी। पार्टी के कार्यक्रमों के विषय में प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा कि 6 अप्रैल को कार्यकर्ताओं द्वारा शोभा यात्रा, प्रभात फेरी और घरों पर पार्टी का झंडा लगाने जैसे कार्यक्रम होंगे। इसके बाद राज्य के सभी मंडल, जिला एवं प्रदेश स्तर पर कार्यक्रम आयोजित कर सभी पार्टी पदाधिकारी, मोर्चा प्रकोष्ठ के पदाधिकारी, सांसद, विधायक व जनप्रतिनिधि 10 बजे सुबह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन भी सुनेंगे। रांची एसीबी ने की कार्रवाई, रिम्स का क्लर्क कुंदन पाँच हजार रिश्वत लेते गिरफ्तार। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो एसीबी ने कार्रवाई करते हुए Jharkhand के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल रिम्स के क्लर्क कुंदन कुमार को पाँच हजार रुपये रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया। एसीबी की टीम गिरफ्तारी के बाद उससे पूछताछ कर रही है। एसीबी से शिकायत की गई थी कि सेवानिवृत्ति के बाद पेंशन की राशि की निकासी के एवज में पेंशन शाखा में कार्यरत क्लर्क कुंदन कुमार उनसे पाँच हजार रुपये रिश्वत की मांग कर रहा है। आदिवासी संस्कृति में पुष्पोत्सव की परंपरा। झाड़ झखड़ा सबसे बने Jharkhand में बत्तीस चिन्हित जनजातियों निवास करती है, जिन्हें आदिवासी कहा जाता है। बता दें, आदिवासियों की सांस्कृतिक विरासत विभिन्नताओं से भरी पड़ी है। इन्हीं में से एक है पुष्पोत्सव। आदिवासी समुदाय का रंगोत्सव यानी होली के रंग से रंजित होने की परंपरा नहीं रही है, लेकिन आधुनिकता एवं शहरीकरण आदिवासियों के संस्कार व संस्कृति परंपराओं पर अतिक्रमण कर रहा है। बसंत उत्सव में पुष्प की बहार से आदिवासी मुग्ध रहते हैं। उनकी जीवन शैली का प्रकृति और जंगल के साथ अटूट बंधन रहता है। ये मूर्ति पूजन नहीं, सदैव प्रकृति के पुजारी रहे हैं।
टाना भगत परिवार की बच्ची को कश्मीर में बेचा। टाना भगत की 16 वर्षीय बेटी को कश्मीर ले जाकर बेच दिया गया है। बता दें, श्रीनगर में कार्यरत शान प्लेसमेंट एजेंसी के माध्यम से उसे अनंतनाग जिले के गंदरबल में डॉक्टर दंपति के यहाँ घरेलू कार्य के लिए रखा गया है। उसके पिता ने लापुंग थाना में दर्ज कराई गई प्राथमिकी में कहा है कि 26 मार्च को ही बेटी से साई मंदिर सरसा लापुंग के प्रबंधक मनोज उरांव को फोन कर जान बचाने की गुहार लगाई थी। उसने बताया था कि उसे बंधक बनाकर रखा गया है। घर जाने की जिद करने पर उसके फोन और सिम कार्ड छीन लिए गए। एलपीजी गैस सिलेंडर की कीमत में दो सौ सड़सठ रुपये की बढ़ोतरी। 1 अप्रैल से नए वित्त वर्ष की शुरुआत हो गई है। नए वित्त वर्ष की शुरुआत के साथ ही पहले से ही पेट्रोल, डीजल और घरेलू रसोई गैस के दाम बढ़ने से महंगाई से जूझ रहे आम लोगों का बजट अप्रैल माह में और बिगड़ सकता है। बता दें, सरकारी तेल कंपनियों ने शुक्रवार 1 अप्रैल को एलपीजी गैस सिलेंडर के नए रेट जारी कर दिए हैं। एक और पेट्रोल और डीजल में पिछले 10 दिनों से लगातार मूल्य वृद्धि जारी है। अब तेल कंपनियों ने एलपीजी गैस सिलेंडर के दाम भी एक झटके में दो सौ सड़सठ रुपये बढ़ा दिए हैं। हालांकि राहत भरी खबर यह है कि कीमतों में यह वृद्धि घरेलू एलपीजी सिलेंडर में नहीं बल्कि कमर्शियल गैस सिलेंडर में हुई है। धन्यवाद। ऐसे में हमें आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या सीता सोरेन को बीजेपी में जाने के बाद हेमंत सरकार गिर सकती है या नहीं, सीता सोरेन को बीजेपी में जाना चाहिए या नहीं। हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.